UPPSC PCS result 2023 का अंतिम परिणाम जारी कर दिया गया है। आयोग ने पिछले वर्ष के अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ते हुए नया रिकॉर्ड बनाया है। आपको बता दें कि इस परीक्षा का विज्ञापन मार्च 2023 में जारी किया गया था, जिसमें 5,65,479 अभ्यर्थी ने आवेदन किया था। इसकी प्री परीक्षा 14 मई को हुई थी, जिसमें 3,45,022 अभ्यर्थी सम्मिलित हुए थे। आयोग ने परीक्षा के 1.5 महीने में ही 26 जून को परिणाम जारी कर दिया। मुख्य परीक्षा के लिए 4,047 अभ्यर्थी सफल हुए। उसके बाद 26 से 29 तक मुख्य परीक्षा हुई थी, जिसमें 3,658 अभ्यर्थी शामिल हुए थे। प्री तरह की मुख्य परीक्षा का परिणाम जारी करने में आयोग ने देरी नहीं की। 22 दिसंबर को इनका परिणाम जारी कर दिया। इसमें साक्षात्कार के लिए 451 अभ्यर्थी सफल हुए थे। इन अभ्यर्थियों का आयोग में 8 से 12 जनवरी तक साक्षात्कार हुआ। साक्षात्कार में 448 अभ्यर्थी उपस्थित हुए। आयोग ने 23 जनवरी को परिणाम जारी किया तो प्रदेश सरकार को 251 अफसर मिल गए। चयनित अफसरों में 167 पुरुष, 84 महिला का चयन किया गया है, जिसमें ओबीसी वर्ग के 77 लोग हैं, एससी के 55 कैंडिडेट हैं, एसटी के 2 अभ्यर्थी हैं और 117 अभ्यर्थी सामान्य वर्ग से चयनित हुए हैं।
एक सिपाही से आपने पीसीएस अधिकारी बनने का सफ़र तय किया है, कैसे ये सफ़र तय किया, कितनी मुश्किलें आई और इसके लिए किसको धन्यवाद देना चाहते हैं और क्या बच्चों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
सर सबसे पहले जैसा आपको पता है कि मैं उत्तर प्रदेश पुलिस में आरक्षी पद पे तैनात हूँ। 2018 से मैं आरक्षी पद पे हूँ। तो सर कल जब रिजल्ट आया तो सबसे ज़्यादा खुशी मेरे साथ के लोग थे, मेरे घर वाले थे। तो सर एक लंबी जर्नी रही है उत्तर प्रदेश कांस्टेबल से लेकर डिप्टी कलेक्टर बनने में, और सबका सहयोग रहा, ईश्वर का, माता पिता का, भाई बहनों का और दोस्तों का, और ख़ासकर मेरे पुलिस विभाग के जितने भी लोग थे जिन्होंने मुझे हर क्षण मोटिवेट किया कि आप आगे बढ़ सकते हैं, और मैंने उस चीज़ को फॉलो किया और मैं आज आपके सामने डिप्टी कलेक्टर के रूप में बैठा हूँ।
अच्छा, कैसे कितनी देर पढ़ाई वगैरह करते थे, समय निकाल के कैसे जो है तैयारी करते थे एग्जाम की?
सर जैसे पुलिस विभाग में थोड़ा टाइम का शॉर्टेज रहता है, क्योंकि ड्यूटियाँ कभी कभी लॉ एंड ऑर्डर की ड्यूटियाँ ऐसी होती है कि आपको दिन भर खड़ा होना पड़ता है। तो मेरा ये था कि जब मुझे टाइम मिलता था तो मैं अपना ड्यूटी करने के बाद जितना भी टाइम मिलता था मैं उसका सही से यूटिलाइज करता था। 5 से 6 घंटे मैंने नियमित रूप से पढ़ाई की है और उसमें मेरे पुलिस साथियों का और मेरे अन्य गुरुजनों का भी सहयोग रहा है।
अच्छा, क्या कैसे तैयारी कैसे करते थे
सर सबसे पहले जैसे यूपी पीसीएस
और क्या संदेश जो है दूसरे बच्चों को देना चाहेंगे कि कैसे वो लोग तैयारी करें?
सर जैसे यूपी पीसीएस की मैं बात करूंगा कि अगर आप यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप सिलेबस को अच्छे से देख लीजिए कि जो भी सिलेबस में है आप उस स्टिक रहिए। ज़्यादातर कोशिश करिए कि उसी को पढ़िए, उसी से संबंधित जो शॉर्ट नोट्स है वो बना लीजिए। बात रही युवाओं की, तो मैं यही बोलूँगा कि आप सपने देखिए, बड़े सपने देखिए, और आपने अगर सपने देखा है तो वो सोच लीजिए सपने अपने हैं, ये नहीं कि केवल दिखाने के लिए सपने देख रहे हैं। उस सपने को जिए, 24 घंटे जिए।
और कोशिश करिए कि उस सपने को पाने के लिए दिन रात जितना भी टाइम मिले आपको, आप वो करिए। क्योंकि मैं पुलिस कांस्टेबल रहते हुए जितना भी मुझे 5-6 घंटे टाइम मिलता था, मैंने उसका सही यूटिलाइज़ किया। और आपके पास तो 24 घंटे हैं, तो जब मैं बन सकता हूँ तो आप लोग बन सकते
अच्छा, एक चीज़ ये है कि जैसे एक गरीब पारिवारिक पृष्ठभूमि रही, उससे निकल के कैसे, मतलब क्या परिवार ने सपना देखा था, कैसे आपने ये ठाना कि हमको पीसीएस में जॉब करनी है?
हैं। जैसा कि सर आपको पता है कि मैं लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ, तो लेकिन मेरे घर में सबसे अच्छी चीज़ ये थी कि मेरे माता पिता ने शिक्षा का महत्व समझा, क्योंकि मेरे पिताजी हाई स्कूल पास है और मेरी माताजी भी क्लास 5 तक ही पढ़ी है। तो उन्होंने शिक्षा का महत्व समझा कि शिक्षा होती क्या है। तो मेरी बेसिक एजुकेशन कोशिश उन्होंने किया कि इसको अच्छे मतलब कॉलेज में पढ़ाया जाए। तो मैं अपने गृह जनपद बाराबंकी से ही क्लास 6 से पढ़ रहा हूँ MRLB college में, और मैं 12th तक पढ़ाई वहाँ की। तो मुझे लगता है कि मेरा बैकग्राउंड इतना अच्छा नहीं था, लेकिन माता पिता के सहयोग से और उन्होंने एडजस्ट करके ही मुझे पढ़ाया।